नमस्कार प्यारे कृषि योद्धाओं, मैं सीताराम बाकर, स्वागत है आपका राजस्थान के सबसे बड़े इंस्टीट्यूट Agri Selection Point के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। जैसा कि प्यारे साथियों, बहुत से विद्यार्थी लाइव जुड़ चुके हैं और आज आप सभी का JET 2022 का जो पेपर था बहुत ही शानदार तरीके से आपने दिया होगा और हम भगवान से दुआ करते हैं कि आप सभी का अच्छा पेपर हुआ होगा और आपका सिलेक्शन भी गवर्नमेंट जो कॉलेजेज है, यूनिवर्सिटीज है, उनमें आपका सिलेक्शन हो। चलिए, आज के समय कम है क्योंकि आप सभी ने आंसर की लगभग लगभग राजस्थान के सभी कोचिंग संस्थानों ने डाल दी है और आप सभी ने उनका सॉल्यूशन भी कर लिया होगा और आपने टेली भी कर ली होगी। तो हमारे संस्थान ASP Coaching Jaipur द्वारा लास्ट में डाली गई है। चार घंटे एक बजे आपका पेपर हुआ, लेकिन हम सात बजे आपके बीच में लाइव रूबरू हुए। तो आप पर बात करेंगे जेट आई जेट के अंदर जितनी भी बायोलॉजी के क्वेश्चन, केमिस्ट्री और एग्रीकल्चर के जो क्वेश्चन थे 120 क्वेश्चन, उनके आंसरों के बारे में बात करेंगे। तो जितने भी साथी लाइव जुड़े हुए सभी विद्यार्थी एक बार वीडियो की लिंक को शेयर कर दीजिए और अपने सभी साथियों को इस लाइव सेशन के दौरान जोड़ दीजिए, क्योंकि मैंने लाइव सेशन में आपने देखा होगा बहुत से संस्थानों ने बहुत ही सटीक आंसर की डाली है, लेकिन कुछ ऐसे क्वेश्चन है जिनके ऊपर मैं डिस्कस करूंगा, क्योंकि इस पेपर के अंदर तीन से चार क्वेश्चन ऐसे हैं जो अभी तक किसी ने क्या आंसर डाला, किसी ने क्या आंसर डाला और बहुत से विद्यार्थी कंफ्यूज हो रहे हैं। तो मैं कोशिश करूंगा आपको उनका सटीक आंसर देने का। तो अपने साथ में जुड़ चुके हैं अखिल खिलाड़ी, नाइस मीणा जी, मोनिका चौधरी, युवराज चौधरी, आसुराम जी, विजय शंकर जी, खटाना का लाडला भी जुड़ चुका है, ममता गुजर जुड़ चुकी है, सुनील कुमार सैनी जुड़ चुके हैं और भी बहुत से विद्यार्थी लाइव जुड़ चुके हैं। तो सभी विद्यार्थियों से गुजारिश है कि एक बार जय जवान जय किसान जय कृषि विज्ञान लिखिए और अपने लाइव सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो आपकी स्क्रीन के ऊपर पहला क्वेश्चन जो आपने आज जो पेपर दिया था, पेपर दिया था आज आपने, उस पेपर के ऊपर आपको पता को अलग अलग सीरीज थी। अब आप इससे टेली कर लीजिए कि ये कौन सी सीरीज का पेपर है। मैं पहले क्वेश्चन की बात कर रहा हूं आपके सामने। जो पहला क्वेश्चन था इस सीरीज का, रानीखेत नामक बीमारी निम्न में से किस प्रजाति के जानवर में होती है? बहुत ही इजी क्वेश्चन था और आप सभी बारहवीं में भी पढ़े हुए हो। इसका जो राइट आंसर था वो था कुक्कुट। कुक्कुट यानी मुर्गियों में, मुर्गियों में रानीखेत बीमारी होती है, वो इसका क्या था, राइट आंसर था। बिल्कुल सुपरवाइजर भर्ती के बारे में बाद में बात करें। दूसरा जो क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से किस पीजीआर, पीजीआर का उपयोग फल पकाने में किया जाता है? बहुत ही यहां पर इंग्लिश वर्ड दे दिया था, आपको पता है, अपना ये पादप प्रवर्धन वाला टॉपिक था। तो कौन से पीजीआर से फल को पकाया जाता है, यह भी बहुत से विद्यार्थियों का सही था, लगभग 90% विद्यार्थियों का सही था। कट ऑफ के बारे में बात करेंगे डियर, कट ऑफ के बारे में, तो इसका राइट आंसर था इथाइलिन। इथाइलिन जो होती है गैस, वो फलों को पकाने के काम में आती है। इसके अलावा बात करें तीसरा जो क्वेश्चन था, जूट का रेशा किस प्रक्रिया द्वारा निकाला जाता है या अलग किया जाता है? देखो कपास का रेशा और जूट का रेशा दोनों में डिफरेंट था, तो कपास के जूट का जो रेशा था उसको किस प्रक्रिया से, इसका राइट आंसर रेटिंग था। तीसरा जो ऑप्शन था उसका राइट आंसर क्या था, रेटिंग। दूसरे की बात करें तो इथाइलिन, और पहला जो आंसर था उसमें था कुक्कुट। तो बहुत से विद्यार्थियों को बिल्कुल बिल्कुल बहुत से विद्यार्थी 100 प्लस विद्यार्थी अभी लाइव जुड़े हुए हैं, और भी विद्यार्थी लाइव जुड़ेंगे, लेकिन आप इस वीडियो की लिंक को जरूर शेयर कर दीजिए। और अगर आप चैनल के ऊपर नए हो तो वीडियो को लाइक के साथ साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बात करूंगा चौथा जो क्वेश्चन है, देखो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और बहुत से इंस्टीट्यूटों की बात करें तो बहुत से इंस्टीट्यूट अभी भी कंफ्यूजन है, तो मैं आप सभी का कंफ्यूजन दूर कर देता हूं। और वो दूर ये है, क्वेश्चन आया था राजस्थान के शीर्ष दो बीज मसाला फसलें। देखो राजस्थान में कौन कौन से दो जो बीजीय मसाला है उसका प्रोडक्शन सर्वाधिक होता है, और इसका जो राइट आंसर था वो था जीरा और मेथी। ध्यान रखना विद्यार्थियों, कंफ्यूज जो बहुत से मैंने आंसर देखा था, कुछ लोग जीरा और धनिया बता रहे थे, कुछ लोग जीरा और सौंफ का प्रोडक्शन बता रहे थे। ध्यान रखना यहां पर जो मेथी का जो प्रोडक्शन होता है राजस्थान में सबसे ज्यादा, पूरे भारत में 80% मेथी का उत्पादन होता है, और जीरे के में आपको पता अव्वल है। तो राजस्थान में जो इसका आंसर होगा वो जीरा और मेथी होगा। तो कंफ्यूज ना हो और इसका राइट आंसर भी आप टिक कर सकते हैं। दूसरा अगला क्वेश्चन था अधिकतम जल उपयोग दक्षता प्राप्त की जा सकती है, तो बहुत ही इजी क्वेश्चन था, आप बारहवीं में पढ़ चुके हो। इसका जो राइट आंसर क्या था, बूंद बूंद या ड्रिप सिंचाई से क्या कर सकते हैं, सबसे ज्यादा जल उपयोग दक्षता किस विधि में पाई जाती है, वो था बूंद बूंद सिंचाई या ड्रिप इरिगेशन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं मैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन था राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड। देखो पिछले साल जेट के अंदर एक क्वेश्चन आया था, एनडीआरआई पूछा गया था, पिछले साल पूछा था NDRI, NDRI national dairy research institute, और उसका राइट आंसर था करनाल हरियाणा। लेकिन यहां पर एग्जामिनर ने थोड़ा सा क्वेश्चन को घुमा दिया और क्वेश्चन दे दिया राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड। अगर कोई विद्यार्थी ASP का भी जुड़ा हुआ है तो आपको पता होगा इसका राइट आंसर क्या था, और उसका राइट आंसर क्या था, Anand Gujarat. NDDB national dairy development board, यहां पर इंग्लिश वर्ड भी लिखा हुआ था, headquarter of national dairy development board is located at. बहुत ही इजी क्वेश्चन था, अगर आप इंग्लिश वर्ड और हिंदी वर्ड दोनों को अगर आप पढ़ रहे हो तो। तो इसका राइट आंसर क्या था, आनंद गुजरात। आनंद गुजरात में क्या है, एनडीडीबी था। अगले क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन था वो था ग्लेडियोलस का, ग्लेडियोलस का व्यवसायिक प्रवर्धन किसके द्वारा किया जाता है, ग्लेडियोलस का। अब देखो यहां पर भी इंग्लिश वर्ड दे दिया एग्जामिनर ने और उसका राइट आंसर क्या था, कॉर्म। देखो कॉर्म से क्या किया जाता है, आप गनकंद बोल दो। आप देखो बहुत से बच्चे हिंदी मीडियम के हैं, इधर की साइड लिखा हुआ था कॉर्म, सीड, ब्लड, बल्ब या कटिंग, किससे किया जाता है इसका, कॉर्म से या घनकंद। यहां पर घनकंद नहीं दिया और यहां पर दे दिया कॉर्म। तो ये थे इसके राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें।
तो देखो कर्तनों में जड़न हेतु मुख्य रूप से कौन सा विकास नियामक इस्तेमाल होता है? देखो अगर जड़ों को शीघ्र पकड़ना हो तो इसका राइट आंसर क्या था? इंडोल, इंडोल थ्री ब्यूटायरिक अम्ल, इंडोल, इंडोल आईबीए, आईबीए क्या था इसका राइट आंसर था। अगले क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में से किस फसल को गरीब का भोजन, गरीब का भोजन कहा जाता है? तो सबसे इजी क्वेश्चन था इस पूरे पेपर का। और गरीब का भोजन किसे कहते हैं? गरीब का भोजन कहते हैं बाजरा को। तो बाजरे को क्या कहते हैं? गरीब का भोजन। बिल्कुल विजय शंकर जी, ASP का लाला, जय सीताराम जी की। बिल्कुल आप सभी को तहे दिल से धन्यवाद कि आप सभी का पेपर अच्छा हुआ होगा और हम दुआ करते हैं भगवान से कि आप सभी का सिलेक्शन हो। बिल्कुल अक्खा खेड़ी बालाजी सरकार बता रहे हैं सी, बिल्कुल राइट आंसर क्या है? सी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? बाजरा। गरीब का भोजन कहते हैं बाजरे को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन था वो था बेर में पौध प्रवर्धन का मुख्य तरीका कौन सा है? बेर में, और बेर में पूछा तो बेर में सीधी सी बात है कटिंग। देखो बडिंग, बेर में क्या की जाती है? बडिंग की जाती है। अरे माउंट लेयरिंग, एयर लेयरिंग, सूक्ष्म प्रवर्धन ये नहीं की जाती। आपको पता है अमरूद की बात कर लो उसमें कर लेते हैं, लेकिन बेर का पूछा हुआ है यहां पर। और मैं बच्चों को पहले बताया था खजूर और बेर इंपॉर्टेंट है, और बेर से आखिर क्वेश्चन पूछ ही लिया। सर इसमें जो होगा, बिल्कुल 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 जो नहीं होगा बेटा, गरीब का भोजन जवार होगा। सर इसमें जवार होगा, एक जो बता रहा है, बिल्कुल अगर होगा तो यूनिवर्सिटी आपको चार पांच दिन बाद में आंसर की जारी कर देगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उड़द मूंग द्वारा मिट्टी में कितने किलो नाइट्रोजन प्रति हेक्टेयर जो नाइट्रोजन है स्थिरीकरण करती है, और उसका राइट आंसर था 50 से 55 केजी। देखो यहां पर भी 40 से 55 केजी था, लेकिन एग्जामिनर ने हाईएस्ट दिया 50 से 55 केजी। तो उड़द हो या फिर मूंग हो, वो मृदा से कितने प्रतिशत नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कर लेती है, कितने केजी, कितने केजी, वो 50 से 55 केजी। नेक्स्ट बात करें, एक कह रहा है बहुत दिनों बाद में आए बेटा सुपरवाइजर भर्ती आ रही है, मैं आपके बीच में लाइव जुड़ने वाला हूं, टेंशन ना ले, बहुत जल्दी आपके बीच में लाइव रूबरू होऊंगा। बाजरा योग का सर एनसीईआरटी में बिल्कुल बाजरा होगा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इनमें से क्या तना कलम या कटिंग का प्रकार नहीं है? देखो यहां पर वर्ड दिया था नहीं है, बहुत से बच्चे गलत करके आ गए, नहीं है दिया हो यहां पर, तो इसका रूट कटिंग क्या होगा, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा मैक्रोनी गेहूं है? देखो गेहूं आपको पता है तीन प्रकार के, और उसमें से मैक्रोनी जो गेहूं का बोटनिकल नेम होता है वो होता है ट्रिटिकम ड्यूरम। ट्रिटिकम ड्यूरम क्या होगा? ट्रिटिकम ड्यूरम। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, एजेटो, एजेटोबैक्टर है एक क्या है, यह मुक्त जीवित नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु। मतलब इसका राइट आंसर क्या होगा, तीन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध में किस तत्व की कमी पाई जाती है? तो मैं बता चुका हूं आपको, आप पढ़े हुए भी हो, खूब बार बताया था, लोहा तत्व। तो दूध में कौन सा तत्व नहीं पाया जाता? आयरन तत्व नहीं पाया जाता या न के बराबर पाया जाता है। अगला क्वेश्चन था, मर्दा में जल को, जल की नीचे की ओर गति करना परकोलेशन। ये क्वेश्चन तो 2019 में भी छपा हुआ जेट में, वापस यही आ गया परकोलेशन। मर्दा के अंदर जो जल है नीचे की ओर गति करना क्या कहलाता है? परकोलेशन। अगला क्वेश्चन था, मिल्क फीवर। मिल्क फीवर जो रोग होता है अधिक दूध देने वाले मादा पशुओं में होता है, उसमें क्या होता है, शरीर के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है, जो तापमान होता है वो टेम्परेचर क्या हो जाता है, सामान्य से भी कम हो जाता है। मतलब एकमात्र रोग है जिसमें तापमान क्या होता है पशुओं में कम हो जाता है। गंगाधर मीणा कह रहा सर आप तो रोज मिलते हो। बेटा मैं लाइव आज बहुत दिनों बाद में आया हूं। मेनका जाट करिए 110 प्लस सही है, बहुत बहुत अच्छा बेटा, बहुत अच्छा, यूनिवर्सिटी टॉपर हो आप तो, आप टेंशन ना ले। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भाग बगीचा प्रवर्धन के अंतर्गत नहीं आता? तो सिंपल सा था फसल सुधार। फसल सुधार क्या है, बगीचे के अंतर्गत नहीं आता। कटाई छटाई आती है, सिंचाई और पोषक प्रबंधन आते हैं, कीट और रोग प्रबंधन आते हैं। तो बिल्कुल कुछ क्वेश्चन ऐसे थे बिल्कुल इजी, मरे हुए क्वेश्चन दे दिए, और कुछ क्वेश्चन ऐसे थे कि उसमें आंखें फटी की फटी रह गई। और बहुत से विद्यार्थी अभी सोच रहे हैं बहुत पेपर इजी था, लेकिन जब आंसर की आएगी, यूनिवर्सिटी की आंसर की आएगी, तब आपको एहसास होगा कि क्या पेपर इजी था, नहीं था, पेपर हार्ड था, पिछले साल के मुकाबले हार्ड था। मैं कट ऑफ के बारे में बात करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पालक कौन से, पालक कौन से वानस्पतिक परिवार का है? अब पालक का यहां पर आपको बताना था, कुल बताना था, और पालक का कुल क्या होता है, चीनीपोडिएसी, चेनोपोडिएसी बोल दो, चीनीपोडिएसी बोल दो। चालू सर आपके ASP के लाड, बहुत लाडले उदयपुर मिले। बेटा उदयपुर क्या पूरे राजस्थान में मिले होंगे आपको, जहां भी एग्जाम देने गए होंगे ASP के छात्र। और आप जब परिणाम इसका जारी होगा 4 तारीख को, तब आपको ASP के लाडलों का परचम लहराएगा। आप निश्चिंत रहिए, सबका अच्छा पेपर हुआ, मुझे पूरी उम्मीद है, मेरे बच्चों से बात भी हुई है, ASP के स्टूडेंट, हर स्टूडेंट खुश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उड़द का बॉटनिकल नेम क्या था? विग्ना मुंगो। उड़द का बॉटनिकल नेम क्या हुआ? विग्ना मुंगो हुआ।
देखो ये आपके बारहवीं के पढ़े हुए हैं, तो कुछ क्वेश्चन एग्रीकल्चर के क्वेश्चन मानते हैं कि इजी आए हैं। फूल गोभी में व्हाइट टेल, अगला क्वेश्चन है फूल गोभी में व्हाइट टेल किसकी कमी के कारण होता है? तो आपको पता है किसकी कमी से होगा, मोलिब्डेनम की कमी से। जो मोलिब्डेनम पोषक तत्व है उसकी कमी से क्या होगा, फूल गोभी में व्हाइट टेल। अगला क्वेश्चन है रेड सीड और सरसों का हजार बीजों का वजन कितना होता है? हजार बीजों का वजन कितना होगा? तीन से पांच ग्राम होगा, तीन से पांच ग्राम होगा एक हजार बीजों का वजन। और अगला क्वेश्चन था बकरी के वयस्क नर को क्या कहा जाता है? देखो विद्यार्थी बैल और सुअर को तो अलग कर दिया, लेकिन रेम और बक में कंफ्यूज हो रहे हैं। ध्यान रखना बकरी के जो छोटा बच्चा होता है उसको बक कहते हैं, बक कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, चौबीसवां क्वेश्चन, और क्वेश्चन बहुत ही सॉलिड था। पुरानी पत्तियों का अंतःशिरा क्लोरोसिस किस पोषक तत्व की कमी के कारण होता है? और राइट आंसर क्या था इसका? मैग्नीशियम। राइट आंसर क्या था? मैग्नीशियम। क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन बहुत ही टेक्निकल था। रोपण की हेक्सागोनल, हेक्सागोनल जो प्रणाली है, रोपण की प्रणाली, उसकी तुलना में कितने पौधे, वर्गाकार जो विधि है उसकी तुलना में कितने पौधे एक्स्ट्रा लगाए जा सकते हैं? मनीष मीणा करा ASP से स्टूडेंटों ने झंडे गाड़ दिए। बेटा झंडे नहीं गाड़े, अरे पता नहीं क्या क्या गाड़ दिए, टेंशन ना ले बेटा, रिजल्ट आएगा ना तब देखना, लट गाड़ दिए झंडे नहीं। तो देखो इसका जो राइट आंसर क्या होगा, पंद्रह परसेंट एक्स्ट्रा पौधे लगाए जा सकते हैं जो वर्गाकार विधि होती है उसके मुकाबले। अगला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कीटोसिस जुगाली करने वाले की एक बीमारी है, उसका का क्या कारण है? और ये क्वेश्चन आपका बारहवीं के किताब से छपा हुआ, सेम टू सेम ऐसा का ऐसा उठा दिया। और उसका राइट आंसर क्या था? कार्बोहाइड्रेट और वाष्पशील फैटी एसिड का बिगड़ा हुआ उपापचय। तो ये था सबसे मतलब जो टेक्निकल क्वेश्चन था पशुपालन में, एकमात्र क्वेश्चन यही आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन था मेथी का कुल क्या है, मेथी का कुल क्या है? और मेथी का कुल आप सब जानते हो, मेथी का कुल क्या है? फेबेसी। अरे फेबेसी बोल दो क्योंकि फलियों वाली है, तो दो फसलों के तो कुल आपसे पूछ लिए गए। अभिषेक गौतम बरा ASP Coaching जिंदाबाद। बेटा जिंदाबाद है, जिंदाबाद थी, जिंदाबाद रहेगी। तो भी वो सनी देओल वाला डायलॉग बोल रहा है। देखो मेथी का कुल क्या होगा? फेबेसी होगा। हाल ही में जारी की गई अधिक सूक्ष्म पोषक तत्व कैरोटीनॉइड और एंथोसाइनिन युक्त आलू की किस्म कौन सी है? और ध्यान रखना इसका राइट आंसर क्या होगा? कुफरी मानिक। ये वैसे सेकंड वेराइटी थी, फर्स्ट वेराइटी इससे अलग थी, लेकिन वो ऑप्शन में नहीं आ पाई, ध्यान रखना। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? कुफरी मानिक।
अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है, मवेशियों में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? खूब चिल्ला चिल्ला के गला फाड़ फाड़ के पढ़ाया हुआ है। गायों के गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? साठ होती है, साठ। और भैंसों में कितनी होती है? पचास। एग्जाम के चार दिन पहले बारह तारीख की बात है, बारह तारीख को ही बताया था, हाइग्रोमीटर के द्वारा मापा जाता सापेक्षिक आर्द्रता। सापेक्षिक आर्द्रता क्या मापी जाती है? अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा जानवर जुगाली करता है? तो ये तो बताने की जरूरत ही नहीं थी, हर स्टूडेंट का सही था। और भैंस क्या करती है? जुगाली करती है। बाकी मुर्गा मुर्गी कुत्ता बिल्ली ये क्या नहीं करते? जुगाली नहीं करते। ये सीधा क्या करते? बटका भरते। बटका जानते हो आप सब। अगले क्वेश्चन की बात करें, भारत का विश्व में फल और सब्जी उत्पादन में कौन सा स्थान था? तो बताया हुआ चीन नंबर वन और भारत सेकंड नंबर, तो कौन सा स्थान हो गया? सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, विश्व में सर, सर्वाधिक गोजातीय संख्या वाला देश, और सबको मजा आ गया होगा क्योंकि बताया हुआ था ब्राजील। ब्राजील, भैंसों में भारत और गायों में ब्राजील, बिल्कुल सही है क्या सर? आप भी स्कॉलरशिप टेस्ट कंडक्ट कराओ बेटा, स्कॉलरशिप टेस्ट की जरूरत ही नहीं यार। बत्तीस में सेकंड रैंक, बिल्कुल राहुल गुजर आपका राइट आंसर आ रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ब्राजील। अगला क्वेश्चन था, बहुत ही टेक्निकल था, वैसे आप छोटे लेवल के पढ़े हुए हो, आठवीं से लेकर बारहवीं तक कंटिन्यू पढ़ते आ रहे हो। प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन किस ग्रंथि द्वारा स्रावित होता है? तो वो किससे होता है? अंडा से। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन आप जानते हो, और टेस्टोस्टेरोन किससे होता है? यहां पर क्वेश्चन आ जाता है, टेस्टोस्टेरोन किससे होता है? इसका जो राइट आंसर क्या था? अंडा से। अगला क्वेश्चन था, धान है स्वपरागित फसल। स्वपरागित फसल देखो, सेल्फ पोलिनाइटेड क्रॉप। अगले क्वेश्चन की बात करें, बरसीम में नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने के लिए कौन सा जीवाणु उत्तरदायी होता है? और उसका राइजोबियम ट्राइफोलाई, बरसीम का मैच ट्राई हो गया। हमारे को टीचर बताते थे, सर आपने बताया और हम नहीं करें, नहीं ऐसा नहीं हो सकता। बिल्कुल बेटा, जो बताया वो, जो पढ़ाया वो पूरा मिला, मुझे खुशी हुई। एक क्वेश्चन नहीं मिला जो आपके जो डिजीज का आया था वो मैंने नहीं पढ़ाया था, माफी चाहूंगा, आपकी भावनाएं आई तो होगी। बाकी पूरा का पूरा एग्जिट पेपर मिला। जो कीटोसिस वाला था वो मैंने बताया नहीं था, लेकिन खैर वो भी आपका गलत नहीं हुआ क्योंकि आप बारहवीं की किताब में छपा हुआ था, इसलिए थोड़ी बहुत चूक हो गई। बाकी पूरा का पूरा पेपर आप सब ASP के विद्यार्थी जो जुड़े हुए हो सबको पता है, पूरा पेपर सेम टू सेम मिला।
प्याज के बल्क विकास हेतु उचित तापमान क्या होता है? देखो ये क्वेश्चन सुपरवाइजर में पूछा हुआ 2018 और इस बार जेट में भी आ गया, 15 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड। एग्जिट जो टेम्परेचर होता है वो लगभग 21% क्या माना जाता है, इसका माना जाता है। कौन सा पुष्प सामान्य विच्छिन्न पुष्प के रूप में उपयोग किया जाता है? ऐसा घुमा फिरा के क्वेश्चन दे दिया जो टीचरों को भी नहीं आया जल्दी से, मास्टरों को, मास्टर भी एक बार तो थर्रा गए इस क्वेश्चन में। और इसका राइट आंसर क्या था? गेंदा। मैं भी, मेरे भी दिमाग में नहीं आ रहा था कि इसका राइट आंसर क्या गेंदा हो सकता है। खूब सर्च किया, उसके बाद में इसका राइट आंसर आया। उसका राइट आंसर क्या होगा? गेंदा। अगला क्वेश्चन था ओस मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण। ओस, ओस से क्या? ड्रोसोमीटर। ड्रोसोमीटर से क्या मापते हैं अपन? ओस मापते हैं। बिल्कुल बिल्कुल बेटा। अगला क्वेश्चन है अर्का रक्षक किसकी किस्म है? और एग्रीकल्चर की वेराइटी एक पूछी और वो भी अर्का रक्षक पूछ ली, तो अर्का रक्षक किसकी थी? टमाटर की थी। तो ये थे अपना एग्रीकल्चर का पेपर। बात करें बायोलॉजी के पेपर की, तो बायोलॉजी का पेपर और केमिस्ट्री का पेपर बहुत ही फाड़ू था। बहुत से विद्यार्थी कह रहे सर बहुत ईजी था। बेटा वो जब इसकी कट ऑफ जाएगी, जब इसकी आंसर की आएगी, तब पता लगेगा आपको कि क्या पेपर पिछले साल के मुकाबले हार्ड था और कट ऑफ ज्यादा नहीं जाएगी। जब आप क्लास से जब पेपर देके निकले थे तब सब बच्चे सोच रहे थे मेरे 80 क्वेश्चन सही है, मेरे 85 क्वेश्चन सही है। और जब रेलवे स्टेशन या बस स्टैंड पहुंचे तो ऑटोमेटिक 5 क्वेश्चनों पे कम आ गई। और अभी देखना 7 बजे सब 68 पे, कोई 65 पे, 68 पे सब आ जाएंगे। और जब यूनिवर्सिटी जारी करेगी आंसर की, तब देखना सब बासठ तिरसठ पे आ जाएंगे, सब के सब बासठ तिरसठ पे आ जाएंगे। और जो कट ऑफ जाएगी, कट ऑफ की भी बात भी करूंगा। पिछले साल लगभग जो गवर्नमेंट कॉलेजेस की बात करें तो लगभग 52 क्वेश्चनों के ऊपर जितने विद्यार्थियों के सही थे उन सबको लगभग गवर्नमेंट कॉलेजेस मिल गई थी। इस बार 3-4 क्वेश्चन और सही, तो आप टेंशन ना लें, इसके बारे में मैं कल वीडियो बनाऊंगा, पूरी डिटेल से वीडियो बनाऊंगा। और हो सके अभी टाइम मिल जाएगा तो अभी मैं आपको पूरा कैलकुलेशन आपको समझाऊंगा। देखो बायोलॉजी के क्वेश्चन था, पीनियल ग्रंथियां मौजूद होती है, तो इसका राइट आंसर था अग्र मस्तिष्क के पृष्ठीय भाग पर, थर्ड नंबर इसका राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन था निम्नलिखित में से किस फाइलम के जंतुओं को शरीर में गुहा होती है, और वो था एनेलिडा। एनेलिडा जो संघ के जो जंतु होते हैं उनमें क्या पाई जाती है? गुहा पाई जाती है। अगला क्वेश्चन था निम्नलिखित में से किसके अतिरिक्त सभी में एक से ज्यादा पीजीआर मिलकर घटना को प्रभावित करते हैं, और इसका राइट आंसर क्या था? बॉल्टिंग। देखो बॉल्टिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, टेक्सोनॉमिकल ऑर्डर का सही क्रम कौन सा है? पहले आता है प्रजाति, उसके बाद में आता है जीन्स, परिवार, क्रम और इसका विभाजन। तो ये किसका क्या था? राइट आंसर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो बहुत ही इजी क्वेश्चन आया था, प्रजाति, प्रजाति स्पीसीज शब्द किसने गढ़ा था रे? और वो था जान रे, बहुत जान रे, जान रे ने क्या दिया था? प्रजाति शब्द दिया था। अगला क्वेश्चन आया था, अर्धसूत्री विभाजन में सिनेप्सिस किसके दौरान होता है? जाइगोटीन के कारण। जाइगोटीन के कारण क्या होता है? सिनेप्सिन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पुष्प के डंठल को क्या कहते हैं? वृंत। इजी क्वेश्चन आ गया, पुष्प के वृंत, पुष्प के डंठल को क्या कहते हैं? वृंत कहते हैं। देखो बायोलॉजी में भी हार्ड क्वेश्चन आए हैं, आप ये ना सोचे कि केमिस्ट्री में आए हैं, बायोलॉजी में भी दिमाग चकरा गया। निम्नलिखित में से जड़ों के किस भाग में को मूल रोम भाग भी कहा जाता है? और वो था कोशिका परिपक्वता क्षेत्र, इसको क्या कहते हैं अपन? मूल रोम भाग। स्टार्च के एक अणु के उत्पादन के लिए कितनी बार सी थ्री चक्कर के पूरे होने की आवश्यकता होती है? और वो चक्कर थे छह, ज्यादातर विद्यार्थी चार करके आए हैं, ध्यान रखना छह चक्कर थे इसके पूरा करने में छह चक्कर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिरंभ, परिरंभ में दृढ़ोतक की अर्धचंद्रिकाएं पट्टिका पाई जाती है द्विबीजपत्री मूल में, द्विबीजपत्री मूल में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, स्नायु, स्नायु बंधन या लिगामेंट्स निम्नलिखित में से किन दो जोड़ को जोड़ती है? हड्डियों से हड्डियों को जोड़ती है। यह भी बहुत ही टेक्निकल क्वेश्चन था जूलॉजी का। अगला क्वेश्चन था, चने की फली छेदक कीट का वैज्ञानिक नाम, ये हो सकता है आपको सबका सही हुआ होगा, और इसका था हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा। अगला क्वेश्चन बहुत ही इजी क्वेश्चन आया था, कोशिका या केंद्रक की खोज सर्वप्रथम किसके द्वारा की थी? रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा। तो ये सबका सही था, सबको खुशी हुई है क्वेश्चन देख के। ये भी बहुत इजी आया था, भारत में परिस्थिति के जनक किसे मानते हैं? रामदेव मिश्र को कहा जाता है भारतीय परिस्थिति के जनक। द्विबीजपत्री तने में संवहनी बंडल होते हैं, ये बहुत ही टेक्निकल था, घुमा दिया क्वेश्चन को। द्विबीजपत्री में तने में संवहनी बंडल होते हैं, खुले, संयुक्त और एंडार्च। तो ये थे इसके राइट आंसर। नेक्स्ट बात करें सर, आईडीसीपी कितनी जाएगी? देखो कट ऑफ के बारे में बताऊं आपको, कट ऑफ के बारे में अपन कल बात करेंगे, कट ऑफ भी आपको शो कर दी जाएगी हमारे अनुमान से, बाकी जो अनुमान है वो यूनिवर्सिटी का ही चलेगा बिल्कुल। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस में कोशिका भित्ति या सेलुलोज की नहीं बनी होती? अब यहां पर लोग बनी हुई करके आगे, अरे क्वेश्चन को पढ़ना, किसकी नहीं बनी होती? कवक की नहीं बनी, कवक की जो कोशिका भित्ति होती है वो सेलुलोज की नहीं बनी होती है, बाकी सबकी बनी होती है। भोजन में नियासिन की कमी से निम्नलिखित कौन सा लक्षण होता है? और उसमें पेलाग्रा रोग हो जाता है, अरे गंजा हो जाता है आदमी।
अगला क्वेश्चन था ए बी ओ। देखो ये बहुत ही टेक्निकल क्वेश्चन था, घुमा दिया खोपड़ी, नीट वाले बच्चों की भी खोपड़ी घूम गई इस क्वेश्चन में। ए बी ओ प्रणाली में रक्त समूह ओ की विशेषता, एंटीजन ओ की उपस्थिति, एंटीजन ओ ए और बी एंटीजन दोनों की उपस्थिति, एंटीजन ए और बी की अनुपस्थिति, और इसका राइट आंसर क्या था? एंटीजन ए और एंटीजन बी दोनों की अनुपस्थिति। इसके अलावा ये क्वेश्चन भी बहुत ही हार्ड था, अच्छे अच्छे बच्चों के पसीने आ गए, क्योंकि आज वैसे बारिश भी हो रही थी जयपुर के अंदर, बारिश हो रही थी और आप बारिश का आनंद लेना चाहिए था, लेकिन ये पेपर ही ऐसा आ गया कि आनंद इसमें मातम में बदल गया बहुत से बच्चों को। एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटेलिस किस अयोग्य द्वारा होता है? आर एच प्लस वी माता व आर एच प्लस वी भ्रूण, इसके बीच में होता है। टीचरों के भी पसीने आ गए थे, बरसात में पसीने आ गए थे पेपर को हल करने में। एपोमिक्सिस किसके गठन को संदर्भित करता है? बीज को। राइट आंसर क्या होगा? बीज। बेटा आप आप ये ना सोचे कि पेपर इजी था, बेटा वो कट ऑफ बहुत कम जाएगी। इस साल कंपटीशन कम था और आपके साढ़े चार सौ सीटें बढ़ गई, पहले उन्नीस सौ के लगभग अब साढ़े तेईस सौ सीटें हो गई। तो आप घबराओ मत, अभी तो आपके पचास पचपन भी सही हो रहे, तो ये समझो कि अपना सिलेक्शन है। आप अभी आप क्या थोड़े से भ्रमित हो रहे हैं, अभी तो कोचिंग वाले डाल रहे हैं आंसर की डालते जा रहे हैं, ये होगा इसका ये होगा। अभी बेटा सब कोचिंग वाले ऐसे दो चार क्वेश्चन इनके भी गलत होंगे, अभी मैं बता रहा हूँ दो चार क्वेश्चन हमारे भी गलत हो सकते हैं। बाकी सब कोचिंग वाले आपको अच्छे से अच्छे कंटेंट देने का प्रयास करते हैं, सब क्वेश्चनों के आंसर राइट देने का प्रयास करते हैं, लेकिन जो अंतिम आंसर की होगी वो यूनिवर्सिटी की मानी जाएगी। हो सकता है इनमें भी गलत आ जाए, लेकिन कोशिश हमारी यह है कि इनमें से हो सकता है कोई भी संशोधन नहीं होगा, ये हमारे स्तर पे। बाकी एक दो क्वेश्चन ऐसे होते हैं, तो आप ये मत सोचो कि इनके हिसाब से कैलकुलेट कर लो, इतने क्वेश्चन ही बच गए काट पीट के। बेटा अभी तो टाइम है, हर साल चार पांच क्वेश्चनों को डिलीट कर देते हैं, हो सकता है आपके चार पांच क्वेश्चनों को डिलीट कर दे, कट ऑफ ऑटोमेटिक ही बढ़ जाएगी, आपके वो गलत होंगे। तो इतना घबराइए मत, जो हुआ वो अच्छा हुआ, जो हुआ अच्छा हुआ। आपका सबका पेपर मेरे हिसाब से सही है, इतना हार्ड भी नहीं था लेकिन इजी भी नहीं था। हार्ड आप माने या ना माने, कट ऑफ ज्यादा नहीं जाएगी, पिछले साल की इक्वल ही रहेगी कट ऑफ। अब आपको चढ़ाएंगे, कोई आपके दोस्त कह देगा मेरे बयासी सही है, कोई मेरे पिचानवे सही है, तो हो सकता है कोई बच्चे सुपर हो, सबके सबके अस्सी बयासी पिचासी नहीं है। औसत जो एवरेज है राजस्थान के अंदर बात करें तो लगभग अट्ठावन से बासठ क्वेश्चनों पे अटके हुए बच्चे, अधिकांश बच्चे लगभग अस्सी परसेंट बच्चे अट्ठावन से बासठ चौसठ, कोई सत्तावन से मान लो, इससे ज्यादा नहीं है। गलतियां होती है, सबसे गलतियां होती है। अब किसी के पच्चीस गलत हो, किसी के बीस गलत है, और औसत हर स्टूडेंट के चाहे वो कितना ही सुपर हो, दस से पंद्रह क्वेश्चन तो कम से कम गलत है।
देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक रूप से एबीए के समान है? डोरमिन। अब देखो इसको भी बहुत से इंस्टीट्यूट वालों ने गलत बता रखा, कोई इथरेल बता रहा, कोई नेपेथलिन बता रहा। ध्यान रखना इसका राइट आंसर डोरमिन होगा। आप जब आंसर की आएगी तब आप देखते जाइए। एक युग्मक में होता है जीन का केवल एक एलील। ये इजी क्वेश्चन था, आपने अगर ग्यारहवीं ढंग से पढ़ी होगी तो एनसीईआरटी से उठा लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लाइकोलाइसिस और टीसीए चक्र के बीच का अंतर है। अब देखो नीट वाले बच्चों के पसीने आ गए ऐसे क्वेश्चनों में, अपने जेट वाले कहां से करेंगे, एग्रीकल्चर वाले बच्चों के ऐसे क्वेश्चन कहां से आएंगे? बहुत मुश्किल है, बहुत ही टैलेंटेड जो कोई सुपर होगा, हजारों में से एक होगा। वैसे क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन जेट लेवल के नहीं है। अब इसका राइट आंसर एसिटाइल सीओ है। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जामिनर इसलिए डालता कि बच्चे छोड़ दे। अब तुम छोड़ के नहीं आए, सर मेरिट क्या रहेगी? बेटा मेरिट पिछले साल जितनी रहेगी ज्यादा नहीं जाएगी। मैं चिल्ला चिल्ला के बोलता था पहले, बेटा वो नहीं जाएगी, तुम तुक्के मार मार के कोई सौ करके आ गया, कोई 105 करके आ गया, कोई 110 करके आ गया, और कोई कोई लाड ले तो 120 के 20 करके आ गया। मैं पहले चिल्लाता था बेटा वो साठ पैंसठ क्वेश्चन खूब होते हैं, सत्तर क्वेश्चन खूब होते हैं, आपको जितने आए उतने करके छोड़ दो। ऐसे क्वेश्चन छोड़ने चाहिए थे और तुम तुक्के मार के आ गए। एग्जामिनर दस पंद्रह क्वेश्चन तो ऐसे डालता कि बच्चे छोड़े, लेकिन तुम छोड़ते ही नहीं हो। यह पादप हार्मोन शीर्ष प्रमुखता विनियमित करता है, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन। ये इजी क्वेश्चन था, आप तुक्का भी मारते आपका सही होता। अब देखो, अब ये समझ में नहीं आया, अनुपर्णी पत्तियां पाई जाती है, इसने इतना घुमा दिया, हिंदी में वर्ड दे दिया। देखो यहां पर इंग्लिश किसी ने पढ़ी नहीं होगी, हिंदी पढ़ी है तो उसको थोड़ा सा घुमा दिया। कौन से में पाई जाती है? इसका राइट आंसर लिलिएसी कुल में। लिलिएसी कुल के जो प्लांट होते हैं उनमें कौन सी पत्तियां? अनुपर्णी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित था? अब देखो बिल्ली, फेलिस और जींस, इसमें भी बहुत से बच्चे चकराए थे थोड़ी देर, लेकिन बहुत ही सुपर बच्चों के हुआ होगा। क्वेश्चन था, मधुमक्खियों में नर मधुमक्खी का जन्म किससे होता है? अनिषेचित अंडों से। इसको तो टेक्निकल अगर दिमाग वाला स्टूडेंट सही कर दिया। अगला क्वेश्चन, ट्राइकोग्रामा प्रजाति किस पर परजीवी है? अंडों के ऊपर। ट्राइकोग्रामा अंडों के ऊपर। अगला क्वेश्चन, पोएसी में पाए जाने वाला फल कौन सा है? अरे खाद्यान्न की जो फसलें हैं, जैसे मान लो अनाज वाली कोई भी, मान लो धान, मान लो मक्का, ज्वार, बाजरा, ये सब किस कुल में आती है? इसके फल प्रकार क्या होता है? कैरियोप्सिस होता है। पोएसी, अब देखो आपने पढ़ा है, ग्रेमिनी कुल पढ़ लिया, ग्रेमिनी कुल, उस कुल की जितनी भी खाद्यान्न वाली फसलें हैं, लेकिन पोएसी दिया नहीं आपकी किताबों में, और यहां पर एग्जामिनर ने पोएसी दे दिया।
मैं बारहवीं के बच्चों को बताया था बेटा वो पोएसी भी होता है, आप पोएसी नहीं पढ़ के गए और कैरियोप्सिस। निम्न में से कौन सा प्रोटोजोआ का उदाहरण नहीं है? अब देखो ये, अब ये कोई क्वेश्चन था क्या? बेचारे बच्चों का दिमाग चकरा गया, पहली बार ही नाम पढ़ रहे थे, ऐसे क्वेश्चन दे दीजिए कोई नीट का पेपर लग रहा हो। अरे ये एग्रीकल्चर के बच्चे थे बेटा। पेपर देखो, पेपर तीन चार क्वेश्चन तो बायोलॉजी में आउट ऑफ सिलेबस दे दिया, आईसीआर के सिलेबस से उठा के दे दिया। जो सिलेबस डाला था यूनिवर्सिटी ने उन टॉपिकों से देना चाहिए था। या एग्री बायोलॉजी के क्वेश्चन नहीं दिए, दस क्वेश्चन एग्री केमिस्ट्री के नहीं दिए। जो पैटर्न था आप organic inorganic chemistry physical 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 भर दी, एग्री केमिस्ट्री को काट दिया, ऑर्गेनिक अनऑर्गेनिक का डिवाइड कर दिया। यहाँ जूलॉजी के तीन चार क्वेश्चन दिए, पूरी बोटनी बोटनी डाल दी। तो थोड़ा सा एग्जामिनर को भी सोचने की बात है, यूनिवर्सिटी को भी सोचना चाहिए। जो आप सिलेबस डाला है उस सिलेबस के अकॉर्डिंग पेपर देना चाहिए, बच्चों का लेवल देख के पेपर देना चाहिए। हाँ हो सकता है दो पांच दस क्वेश्चन टेक्निकल डालते हैं, वो अलग बात है, कट ऑफ उससे कम रहने की संभावना रहती है, लेकिन जो सिलेबस डाल रखा है उस सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको पेपर बनाना चाहिए, लेवल देख के क्वेश्चन होगा। यूकैरियोटिक चालीस एस राइबोसोम होता है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? एक सौ पिचासी आर एन ए। अगला क्वेश्चन है, पीसीआर तकनीक में प्रयुक्त टॉक पॉलीमरेज का एक स्रोत है। अब देखो नीट वालों को भी पसीने आ जाए, अरे नीट वाला भी घबरा के पेपर छोड़ के भग जाए ऐसे क्वेश्चनों में। इसका राइट आंसर थर्मोलिपिक बैक्टीरिया। अगला क्वेश्चन, सबसे अधिक जीन पाए जाते हैं गुणसूत्र एक में, सबसे अधिक जीन पाए जाते हैं। ट्राइकोडर्मा है, कवक है एक ट्राइकोडर्मा, ये बिल्कुल ही जीता, सही क्वेश्चन था। अब देखो नोटोकॉर्ड गैस्ट्रुला की किस परत में विकसित होता? अब कहां बेचारा करेगा रे, बेचारा जो क्रेश कोर्स करता है उसको तो बेचारे को ये नाम ही पहली बार पढ़ा, नोटोकॉर्ड है क्या, वो बेचारा पागल हो गया होगा, ये है क्या मेसोडर्म एक्टोडर्म, उसको बेचारे का खोप इतनी विकसित ही नहीं है यार। बेचारों को चालीस दिन का टाइम देके परेशान करने का काम किया और सेंटर डाल दिया, जयपुर वालों को कोई डूंगरपुर डाल दिया, किसी को बाड़मेर पटक दिया, किसी को जोधपुर डाल दिया, किसी को बीकानेर डाल दिया। अरे इतनी दूर गए बेचारे, तो थोड़ा सा उनको खुशी के लिए थोड़ा सा तो रोहित डायल करा तीन सौ चौबीस नंबर आ रहे बेटा, स्वामी का कार्ड छपा ले, कार्ड छपा ले और बांट दे ठिकानों में, सब में बांट दे, चार तारीख पहले ही कर दे स्वामिनी, टेंशन मत ले बेटा। इसका राइट आंसर मेसोडर्म।
देखो ये क्वेश्चन डाला है, चार पेज का तो क्वेश्चन बना दिया यार। जल में सूक्ष्म जीवों के साथ पूर्व उपचार करने की एक प्रक्रिया जो जूट में फाइबर बंडलों को केंद्रीय तने से अलग करती है और लकड़ी के ऊतक से तंतुओं को ढीला करती है, क्या कहलाती है? रेटिंग। अरे एक लाइन का क्वेश्चन था ये, एक लाइन का, साले एग्जाम ने इतना बड़ा बना के खोपड़ा खराब कर दिया लड़कों का। सीधा सा एक ही लाइन में क्वेश्चन आ जाता, राइट आंसर एट रेटिंग। खैर कर दिया होगा बच्चों ने भाई, कर दिया होगा भाई। जूट में कौन सी क्रिया? रेटिंग। मधुमक्खी के छत्ते में वर्कर भी होते हैं, बांध माजा, जो बांध माजा होती है, भांज, जो बच्चे जन्म नहीं दे सकती वो। अधिकांश पौधों में शर्करा किस प्रमुख रूप से स्थानांतरित होती है? सुक्रोज। बिल्कुल ऐसे ऐसे क्वेश्चन देते हैं, जीव घबरा गया होगा कुछ बच्चों को ऐसे क्वेश्चन दे के तो भाई चलो थोड़ी बहुत तसल्ली आती है यार। छोटे बच्चे सोच, सोचते नहीं है बिल्कुल ही भाई, छोटो बच्चों का हाँ कट ऑफ ज्यादा चली जाए कोई बात नहीं, लेकिन क्वेश्चन कोई कोई क्वेश्चन तो ऐसे मरे भी डालना चाहिए ना भाई, सभी कर दे बेचारे। अब देखो स्तनधारियों में बारह द्वितीयक स्पर्मेटोसाइट और बारह द्वितीयक ऊसाइट द्वारा कितने शुक्राणु और अंडाणुओं का निर्माण होगा? गिन के बताओ रे, गिन के बताओ। बारह तो चौबीस तो शुक्राणु और बारह अंडाणु। निम्नलिखित में से कौन सी कवक खाने योग्य नहीं है? अस्टिलेगो। अस्टिलेगो ये कवक क्या होती है? खाने योग्य नहीं है। हाँ बेटा एग्रीकल्चर में एक दो क्वेश्चन देख, एग्रीकल्चर में खैर ज्यादा नहीं थे इतने, हॉर्टिकल्चर जरूर हार्ड आई थी, केमिस्ट्री सबसे हार्ड आई थी, उसके बाद में बायोलॉजी हार्ड थी, एग्रीकल्चर थोड़ा सा ठीक था, माथा ठीक हुआ बच्चों का। और अब थोड़ा सा केमिस्ट्री के चालीस क्वेश्चनों की चर्चा कर लेते हैं। राहुल गुप्ता जी बैठे हैं अभी बीच में, तो मैं उनको भेज देता हूँ, दस मिनट में वो आप कर लेंगे और वो केमिस्ट्री के करवाएंगे। और केमिस्ट्री तो फाड़ू केमिस्ट्री थी भाई।
हाँ तो प्यारे विद्यार्थियों, बच्चों अच्छा पेपर किया है आप लोगों ने, बढ़िया किया है, जो कुछ किया है अच्छा किया है। और अब अपन बात करेंगे बेटा हम केमिस्ट्री की।
ठीक है। और केमिस्ट्री में जैसे कि अभी हमारे सीताराम भाकर जी ने मुझे अभी बताया, आप सब लोगों को भी बताया कि भाई पेपर था, ठीक है। अब लेकिन बेटा इसमें भी कुछ चीजें ऐसी थी, कई क्वेश्चंस ऐसे थे जिनको अपन को छोड़ना था। जैसे टेस्ट मैच में होता है ना, अच्छी गेंदों को छोड़ना पड़ता है, ऐसे आपको कुछ क्वेश्चन छोड़ने थे। आठ से दस क्वेश्चन अपन को छोड़ने थे। अब उसमें से कुछ क्वेश्चन जो थे वो छोड़ने थे, और मैं यहाँ पर पूरा सॉल्व नहीं करवा रहा, अपन अपन क्लास नहीं लगा रहे। अभी अपन क्या करेंगे, आंसर की बात करेंगे, जिससे कि तुमको थोड़ी सी तसल्ली हो जाए। जैसा कि पहला प्रश्न था बेटा कि कौन सा खनिज अम्लीय परिस्थितियों में उपलब्ध नहीं होता, आपकी एग्रीकल्चर केमिस्ट्री का क्वेश्चन था। जैसा कि आप देख ही पा रहे हो कि यहां पर आपके लिए आंसर क्या था, यहां पर मॉलिब्डेनम, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन बच्चों, ये तो आपने देखा भी होगा, जनरली अगर अपन चूने को अगर हम पानी में डालते हैं तो ऊष्मा मुक्त होती है, तो ये कौन सा था साहब हमारा, सेकंड का जो ऑप्शन हमारा था वो था ऊष्मा छेपी, ठीक है, ऊष्मा छेपी एक्सोथर्मिक जो था ये था हमारा। थर्ड जो हमारी बात जो हम करें, ये भी एग्रीकल्चर के आपका जो है केमिस्ट्री से दिया गया क्वेश्चन था, और एग्रीकल्चर से क्वेश्चन जो था, अब इस बारे में बेटा इतना बड़ा एक्सपर्ट मैं हुई नहीं एग्रीकल्चर एक्सपर्ट का, लेकिन जो हमारे सर ने जो आंसर सीट आपको बनाई है उसके अनुसार यदि मिट्टी का पीएच 8.5 से अधिक बढ़ जाता है तो पौधों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। तो आप क्या देखेंगे कि पोषक तत्वों का अवशोषण कम हो जाएगा, ये आंसर था, आप लगा लीजिएगा, ठीक है। और फिर उसके बाद हम चलते हैं मेरे प्यारे लाडलों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और वो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कहा था कि थोड़ा आगे ज्यादा ही बढ़ गए हम लोग, ठीक है, आगे ज्यादा ही बढ़ गए है ना। तो आइए सर पांचवा क्वेश्चन, नौवां क्वेश्चन पहले लगा लेते हैं। और नौवां क्वेश्चन में यह था बेटा कि निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक संघनन पॉलीमराइजेशन द्वारा प्राप्त होता है। देखिए देखिए कुछ चीजें जो है ना बेटा, ये कुछ चीजें जो है आजकल इंग्लिश में आने लग गई है, पैटर्न थोड़ा सा चेंज, ठीक है। तो ये बेटा क्वेश्चन आपके लिए आसान था, आपको मालूम है पीवीसी, पॉलीथीन, पॉलीस्टाइरीन, ये तो क्या थे बेटा, ये हमारे एडिशनल पॉलीमर थे, योगात्मक बहुलक थे। तो भैया आंसर कौन सा होना है, ये है नाइलॉन डबल सिक्स। और प्यारे बच्चों जैसे कि परंपरा रहती है कि ये लोग क्या करते हैं भाई साहब, ये अभिक्रियाओं के प्रकार से क्वेश्चन देते हैं, ठीक है, हमेशा देते हैं ऑक्सी ये अभिक्रियाओं के प्रकार का। तो एक सीधा साधा क्वेश्चन आपको यहां पर ये दिया गया था कि एससीएन में कार्बोनिल यौगिक का जुड़ना किसका उदाहरण है, तो ये था बेटा न्यूक्लियोफाइल एडिशन यानी न्यूक्लियोफिलिक जोड़, ठीक है। यार ये क्या करते हैं, ये इंग्लिश को ना इंग्लिश में चेंज करते हैं, ठीक है, ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। मैंने उस समय भी बोला था कि अपन को इंग्लिश में भी चीजों को देखते चलना है। तो हमारा कौन सा आंसर था बेटा इसमें, थर्ड आंसर था। देखिए मैं फिर वही वाली बात कह रहा हूं बेटा, अपन को कुछ गेंदें छोड़नी थी इस केमिस्ट्री में, बाकी सारे क्वेश्चन हार्ड नहीं थे यारो, ठीक है। अब दस क्वेश्चन ऐसे थे जिनको अपन को छोड़ने थे, ठीक है। अब जैसे हम लोग आगे की बात करें बेटा, ये क्वेश्चन जो था ये गेंद आपको छोड़नी थी भाई साहब, ठीक है, ये छोड़नी थी क्योंकि ये लेंथी कैलकुलेशन वाला आपका क्वेश्चन था। और ये क्वेश्चन क्या था, एक कार्बनिक यौगिक कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बना है, जिसके मौलिक विश्लेषण में 38.71% कार्बन और 9.67% हाइड्रोजन उपस्थित है। यौगिक का मूलानुपाती सूत्र होगा। इंपीरिकल फॉर्मूला पूछा था मेरे प्यारे बच्चों। इसके कैलकुलेशन थोड़ी हार्ड थी बेटा, लेंथी कैलकुलेशन थी। जैसा कि मैं अक्सर बोला करता हूं कि भैया पहले क्वेश्चन कौन से सॉल्व करो जिसको लगातार तुम टिक पर टिक मारते रहो, और बाद में ये क्वेश्चन थे न्यूमेरिकल स्टैंडर्ड के। जैसा कि बाकर साहब ने भी बोला था इस बात के लिए कि भैया क्या है कि फिजिकल केमिस्ट्री थोड़ी सी इसने भर दी। तो उसमें जैसे इलेवेंथ का जो था उसमें बेटा हमारे पास आंसर क्या आएगा, सी एस थ्री ओ। और जैसा कि मैं भी बोल रहा हूं बेटा अपन इस क्वेश्चन पेपर को अभी सॉल्व नहीं कर रहे, सुबह से आप देख रहे होंगे यार सॉल्व कर करके ज्यादा अपन आपको उस बारे में नहीं लेना, ठीक है, अपन केवल आपको आंसर सीट को टैली करवा रहे हैं। अब जैसे चलते हैं, अब हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, वो जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आया है, वो नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा हमारे पास क्या है भाई कि कौन सा एक ऑर्गेनोफॉस्फेट है। जो हमारी प्यारी एग्रीकल्चर केमिस्ट्री का ये क्वेश्चन था, इसको तुम करके आए होंगे। और ये हमारा क्या था सर, ये था फिनिट्रोथीनियन, ठीक है, जो आप लोगों ने एग्री केमिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा। ऐसे ही एक और अगला क्वेश्चन आपके लिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक गैर विस्तारित मिट्टी खनिज है, तो ये था सर आपका केओलिन, के, केओलिनाइट। ये केओलिनाइट जो था ये आपका ऑप्शन, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि परंपरा चली आ रही है भैया, संकरण का अवश्य क्वेश्चन आता है। तो देखो प्यारे बेटा, ऐसा नहीं था अपन को इसमें ज्यादा टेंशन नहीं लेने की। दस गेंदें आपको छोड़नी थी, बाकी को, बाकी की गेंदें आपके लिए थी, और उनमें से देखो ऐसे क्वेश्चन थे, इजी क्वेश्चन थे। और जो सिलेक्शन देते हैं बेटा, ऐसा मत सोचो कि वो दस क्वेश्चन आपको सिलेक्शन देंगे, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो क्वेश्चन ज्यादातर बच्चे सॉल्व कर सकते हैं, अगर आप वो गलत नहीं करके आए हो तो आपका सिलेक्शन है यहां पर, ठीक है। तो जैसे ये हमारा था जिनोन हेक्साफ्लोराइड जो था एक्स ई एफ सिक्स में संकरण क्या होगा, आपको बेटा अच्छी तरह मालूम है मेरे प्यारे बच्चों कि भैया छह सिग्मा है, एक लोन पेयर है, भैया टोटल आया सात, सात आया तो S P three D three, ये आपको थार को पता है। परमाणु संरचना में से तीन क्वेश्चन दिए थे बेटा, ये परमाणु संरचना में से तीन क्वेश्चन आए आपके लिए, ठीक है। और वो क्वेश्चन बेटा इजी थे और आपको करने थे, फोड़ने थे। और वो क्वेश्चन जैसे आपका ट्वेंटी क्वेश्चन था कि साहब four quantum numbers of the last electron are n is equal to five, l is equal to zero, s is equal to plus half, m is equal to zero, the element belongs to. अंतिम इलेक्ट्रॉन की चार क्वांटम संख्या है, n is equal to पांच, l is equal to zero, m is equal to zero, s is equal to plus half, तत्व का संबंध है।
अरे प्यारे लाल लो, आपको ध्यान होगा बेटा कि यहां पर हम लोग L is equal to zero से अगर अपन पहचान लें तो बेटा L is equal to zero S के लिए होता है, तो कौन सा है सर ये? एस ब्लॉक से। जैसा कि मैं बेटा आपका ज्यादा टाइम नहीं लेना चाह रहा हूं, बस ये केवल ये बात अपन कर रहे हैं, आंसर अपन टैली कर रहे हैं, अपन क्वेश्चन को पूरी उस और सॉल्व वॉल्व ये नहीं करना चाह रहे, ठीक है ना भैया? ठीक है, जय हो सर जी, जय हो, जय हो मेरे प्यारे लाडलो। अब देखो आगे चलते हैं, हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया है बेटा, अरे कठे गयो, 26 आ रहा है। 26 क्या कह रहा है साहब कि write the IUPAC name of the following compound. देखो प्यारे लाडलो बच्चों, ये बॉल भी आपको छोड़ने वाली बॉल थी, ठीक है, ये बॉल भी आपको बेटा क्वेश्चन देखते जाना, हो सकता है इसमें जो सीक्वेंस है वो ऊपर नीचे चल रही है हमारी, ठीक है, तो आप ये क्वेश्चन देखते जाओ। Write the write the IUPAC name of the following compounds, ये आपको दे रखा था, ठीक है, ये गेंद आपको छोड़नी थी और इसका जो आंसर है वो है बिस बिस क्लोरो इथेनोइक एनहाइड्राइड। आप जानते हो एनहाइड्राइड का हम आधे भाग का ही नामकरण करते हैं और बिस का मतलब ये है मेरे भाई, ये दो दो है, एक इधर का एक इधर का। ये बेटा ये क्वेश्चन आपके लायक था और ये क्वेश्चन आपको करके आना है और मैं विश्वास रखता हूं कि हमारे ASP के जो बासिंदे हैं ये सारे के सारे इनको करके आए हैं, ठीक है, बिल्कुल ठीक। तो भैया 27 किसकी आकृति पिरामिड नुमा है, ठीक है, which one has a pyramidical shape. आपको ध्यान होगा भैया, चाहे वो अमोनिया हो चाहे NCl3 हो PCl3 हो, बेटा देख अगेन संकरण से रिलेटेड क्वेश्चन हमारे पास आया है यहाँ पर, तो इसका आंसर क्या था PCl3। तुम्हें पता है मेरे भाई क्या कि ये sp3 संकरण एक लोन पेयर है, इसलिए पिरामिड। ये वाली गेंद भी भाई साहब आपको छोड़नी थी, ये वाली गेंद भी बेटा जब हम नीट की तैयारी करवाते हैं, आईआईटी की तैयारी जो मैं हम करवाते हैं, उसमें इन क्वेश्चनों को हम लोग करवाते हैं यार। डाइपोल मोमेंट वाले जो क्वेश्चंस हैं वहां ये करवाते हैं। एरोमेट एरोमेटिसिटी से संबंधित क्वेश्चन है, ये एरोमेटिकता से संबंधित क्वेश्चन है। आपको ये देखना था कि भैया ये दोनों वलय जो हैं ये एरोमेटिकता का पालन कर रही हैं, और जो तीन एग्जाम्पल हैं वहां पर एक वलय एरोमेटिक है, दूसरी वलय नॉन एरोमेटिक है, इसलिए भाई ये है। ज्यादा अपन को ज्ञान नहीं फाड़ना। ये क्या थी भाई साहब, बॉल छोड़ने वाली गेंद थी टेस्ट मैच में, वरना विकेट के पीछे कैच हो रहा था। आइए फिर देखिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। अब क्वेश्चन ये है कि भैया एक न्यूमेरिकल दे दिया गया बड़ा प्यारा सा, अगेन वो दस गेंदों में से ये क्वेश्चन था मेरे बेटा। ये क्वेश्चन वो था भाई साहब, सावधानी हटी दुर्घटना घटी।
सावधानी हटी दुर्घटना घटी। यहां पर आपको नो बॉल पे बोल्ड किया गया है भाई साहब। बेटा आप ये सोच रहे होंगे कि भैया यहां देखिए इनकी कंसंट्रेशन सेम दे रखी है, ये H two S O four N A O H दोनों समान मात्रा मिला दिया तो ये न्यूट्रल आया होगा। नो भाई नो, ये अम्लीय होगा। बेटा इसको हम लोगों को तुल्यांकी भार में चेंज करना था, इसको नॉर्मल नॉर्मेलिटी के अंदर वहां पे इस चीजों को देखते हुए फिर हमें बात करना था, क्योंकि इसकी जो क्षारकता है वो दो है और इसकी जो अम्लता है वो एक है। प्यारे बालकों, ये क्वेश्चन बहुत ही इजी प्रश्न में से आता है आपका, और ये प्रश्न शायद आपके एग्रीकल्चर केमिस्ट्री से भी रिलेटेड क्वेश्चन है आपके लिए, ठीक है। बेटा भूपट्टी में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? Which element is found found in maximum quantity in earth crust? बेटा मिट्टी होती है ना, सिलिका SiO2, silicon एक भाग, ऑक्सीजन दो भाग, इसलिए ऑक्सीजन, ठीक है। बेटा ये मोल में से क्वेश्चन आया हुआ है और आप जानते हो जो पहली यूनिट है मोल, उसमें से क्वेश्चन बनते हैं। बेटा बहुत इजी था, अगर आप देखें 12 ग्राम कार्बन का एक मोल होता है ना मेरे बच्चों, तो 6 ग्राम है तो आधा मोल हुआ ना भाई मेरे, तो ये कौन सा आपका ऑप्शन बैठेगा यहां पर, सेकंड। चलिए सर, अब देखो बेटा, अब आगे यहां पर हम लोग देखते हैं इस चीज के लिए, ठीक है, और हम लोग यहां पर ये देखते हैं बेटा कि जैसे ये 13 जो क्वेश्चंस हैं, अब आप देखिए इसमें हम लोग बात करें, यहाँ पर आ जाइए बात कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये प्रश्न हमारे पास रह गए कुछ, और इन प्रश्नों को भी मैं देख देता हूँ, आपके लिए कर देता हूँ बेटा। आइए हम बात करें अगले क्वेश्चन की, ठीक है। थर्ड तीन क्वेश्चन तक तो कर लिया था ना बेटा। एक गैसीय मिश्रण में के में वजन के अनुसार वन वन रेशो फोर के अनुपात में ऑक्सीजन और नाइट्रोजन होता है, इसलिए उनके अणुओं की संख्या का अनुपात है। प्यारे बच्चों, ये वो दस गेंदों में से एक गेंद है जिसमें क्या आना है आंसर आपका सेवन रेशो थर्टी टू, ठीक है। इसको बेटा हम लोग किसमें मोल में कन्वर्ट करके फिर उस हिसाब से क्वेश्चन करते, अभी उसको रहने दीजिए। ये क्वेश्चन बेटा, ये क्वेश्चन आपके लिए इजी था, लेकिन ये क्वेश्चन की जो बेटा कैलकुलेशन थी वो लेंदी थी। यहां पर आप जानते हो लॉग में फिर हमें जाना था, लॉग टेन अपॉन सेवेंटी बात करेंगे तो सात का लॉग चाहिए था। फिर भी आप आइडिया लगा सकते थे कि थर्टी परसेंट है तो फिफ्टी परसेंट अदवाई का मतलब होता है fifty percent, almost fifty eight point two percent minute जो आएगा वो आंसर ये आएगा। तो ये थोड़ा सा माइंड वाला क्वेश्चन था बच्चों, इसमें अपन को ज्यादा कैलकुलेशन में भागना लेते हुए हमें ये देखना था, ये दो तो लात दे के वैसे ही भगा देते, और ये कैसे संभव है जब 30 मिनट में 30 परसेंट हो रही है तो 24.2 में 50 परसेंट कैसे हो जाएगी। ठीक है, चलिए छोड़िए।
ये क्वेश्चन बेटा आपके धातु कर्म की में से, मेटलर्जी में से जो क्वेश्चन आया था वो ये था कि निकल को परिष्कृत करने के लिए मांड प्रक्रिया, मांड बेटा याद है, वॉन आर्केल विधि, मांड विधि वॉन आर्केल निकल के लिए होती थी, ठीक है। आपने यहां पर इस चीजों को, सॉरी, मांड विधि निकल के लिए होती थी और टाइटेनियम जर्कोनियम के लिए वॉन आर्केल विधि थी, ठीक है। तो बेटा ये टिक करने वाला आपका क्वेश्चन था, इसमें कार्बन मोनोक्साइड आप काम में लेते हो, ठीक है। वाष्पशील ये एक बनता था, क्या बनता है भाई साहब, थे जानो रे भायाओ, वाष्पशील एक कार्बोनिल, कार्बोनिल यौगिक हम लोग बनाते थे। आइए सेवेंथ क्वेश्चन पर चल देते हैं बल को, और हमारा जो सेवेंथ क्वेश्चन पे जो हम लोग बात करना चाह रहे हैं वो ये है मेरे भाई। बेटा अगेन ये क्वेश्चन वही टिक लगाने वाला हमारे पास क्वेश्चन था, जिसको उम्मीद मैं रखता हूं ज्यादातर बच्चे करके आए हैं। और बेटा नेम रिएक्शन आती है ऑर्निक, भैया इसमें से बहुत कम लोगों, ऑर्निक को बहुत कम इन्होंने वेटेज दिया है, तो उसमें से बेटा ये रोना आता है, रोना आता है तो कौन सी रिएक्शन है, विलियमसन, ठीक है जी, विलियमसन, ये थी विलियमसन ईथर संश्लेषण, जो आप समझ रहे होंगे विलियमसन सिंथेसिस रिएक्शन थी ये। What is the aromaticity of phosphorus? P block में से ठोका गया है क्वेश्चन ये भाई साहब, और पी ब्लॉक में से ये ठोका गया फास्फोरस की परमाणुकता क्या है, what is the automatic, what is atomicity of phosphorus, तो ये है बेटा P4, phosphorus को हम लोग P4 से लिखते हैं बेटा, ठीक है। सल्फर जैसे एसिड, तो ये P4, तो इसकी परमाणुकता कितनी होगी बेटा, वो होगी चार, ठीक है। अब आगे बढ़िए मित्रों, ये तो मैं आपको बता चुका। अब इसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़े, ट्वेल्थ क्वेश्चन पे आए, और ये देखो बेटा ये राइट बिल्कुल ऐसा प्रश्न था जिसको आपको देखते ही टिक करना था रे। अरे मेरे प्यारे लाडलो, इसको देखते ही सही मारना था, ठीक है, यानी इस बॉल पे तो आपको चौका छक्का मारना था मेरे भाई, ठीक है। और ये वाला ये था विद्युत ऋणात्मकता का सही क्रम है, the correct order of the electronegativities. अरे बेटा अगर इलेक्ट्रॉन बंधुता पूछ लेता तो भी हम इसको हार्ड मान लेते, लेकिन भैया इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी पूछी है, आप थे जानो रे भाई, वो सबसे ज्यादा फास्फोरस की होती है, तो पहला चौथा ऑप्शन तो वैसे ही भगा दो। फिर थे जानो, मैंने बताया होगा या हमारे और बच्चों को बताया हुआ है, ये सब सब लोग बताते हैं कि फास्फोरस के बाद ऑक्सीजन की विद्युत ऋणात्मकता होती है, तो हमारा ऑप्शन कौन सा था भैया, सेकंड। प्यारे बालको, ये कॉन्जुगेट बेस और कॉन्जुगेट एसिड से रिलेटेड क्वेश्चंस 100% आते हैं, और यहां भी ऐसा ही हुआ था, तो यानी यहां पर भी चौका छक्का मारना था आपको, और वो ये थी मेरे बच्चों। बस यहां पर गड़बड़ी एग्जामिनर से क्या हो गई, जो पिछले साल की भी इन्होंने गड़बड़ी को, पिछले साल भी भाई साहब बहुत ज्यादा कैसे क्वेश्चन थे, मिसप्रिंट वाले क्वेश्चन थे।
पहला ये दाग तो इस बार भी रखा है इन्होंने, और ये है भैया मिसप्रिंट का एक नमूना, ठीक है। अब अगर इसको मिसप्रिंट नहीं माने, कई बच्चों ने इसको ठीक है इसको थोड़ा बहुत सुधार भी लिया होगा कि चलो हम मान लेते हैं आपकी इस गलती को, ठीक है। तो भैया ये एक्चुअल में क्या था बेटा, H P O three two minus था ये, ठीक है। ये वाले भाई साहब ये थे, और आप थे जानो रे संयुग्मी अम्ल कॉन्जुगेट। आपको अगर एसिड बनाना है तो मेरे बच्चों मैंने कहा था तुमसे क्या कॉन्जुगेट अगर एसिड बनाना है तो H प्लस आयन दे दो उसको। अरे भाई H प्लस आयन दे दो इस बच्चे को, H प्लस आयन दे दोगे तो क्या बन जाएगा यारा, एक माइनस का चार्ज कम हो जाएगा, हाइड्रोजन की संख्या बढ़ जाएगी और आपके पास आंसर आ जाए लो, ठीक है। प्यारे बालको ये क्वेश्चन भी ठीक ठाक क्वेश्चन था आपका कि बेंजोइक एसिड सांद्र HNO3 सांद्र H2SO4 के लिए साथ क्रिया करता है। Benzoic acid reacts with concentrate HNO3 and concentrate H2SO4, ठीक है। तो प्यारे बालको, हे लाडलो, मोड़ाओ मोड़ियो, लालाओ लालियो, या बात अन्य तुम यूं देख लीजो, बेंजोइक एसिड कौन है भैया, मेटा निर्देशी है। अरे मेटा डायरेक्टिव ग्रुप है बेटा, तो मेटा डायरेक्टिव ग्रुप है तो क्या बनाएगा, मेटा प्रोडक्ट, ठीक है। ये क्वेश्चन और निक का था, इजी प्रश्न। और तो और बेटा इस क्वेश्चन को देख के तो तुम खुश हो गए होंगे यारो। Electronic configuration, electronic configuration, electronic विन्यास से रिलेटेड क्वेश्चन आता है कि नहीं आता है, बताया था कि नहीं बताया था? अरे ज्यादातर हर लोगों ने भी, हर बंदों ने आपके लिए इंपॉर्टेंट लगाया होगा यार, ठीक है। तो क्या था मेरे भाई, परमाणु क्रमांक 28। प्यारे बालको थाने पतो छे क्या निकल कौन सा डी ब्लॉक को है, तो भाई डी ब्लॉक को है तो अंतिम इलेक्ट्रॉन डी में जाएगा, पी एट तो हो नहीं सकता, दिल ये पहला तो गया काम से, ठीक है। अब डी ब्लॉक का है तो अंतिम इलेक्ट्रॉन तो डी में जाएगा, कना जाएगा, या पी एट कर रखो, ये तो गलत है गो। अब तुम देखो तुम्हारे लिए बचता क्या है मेरे बच्चा, तुम्हारे लिए यही चीज बचती है, और बीच में टू पी फोर भी डाला है, यानी यहाँ तुमसे रहम की गई है भैया, तुम सब कर आए होंगे कि निकल क्या है थ्री डी एट, ठीक है। स्कूटी वाली क्यों मानी, फिर कोई निकला कुंवारा जिन, ठीक है। तो आप जानते हो आयरन डी सिक्स है, फिर उसके बाद फिर आप निकल के बारे में जाओगे तो आठवें नंबर पे आता है थ्री डी एट। करिए आए बेटा आप, करिए आए जो कुछ करिए आए, ठीक है। अब आगे चलो रे यारो, आगे आ जाओ। अब आइए साहब क्लोरी ओल्यो बेटा, ऑक्सीडेशन जो ऑक्सीडेशन नंबर है ना, ऑक्सीकरण अवस्था, बताओगे बताओ, दो क्वेश्चन थे कि नहीं, मतलब मायूस नहीं होना। उन 10 बॉलों को छोड़कर आपके पास मेरे बच्चे 30 बॉलें ऐसी थी जहां पर तुमको आसानी से खेल सकते थे, और खेले हो तुम सब यार, खेले हो, और इसी बात का तो बेटा मजा है।
आप लोगों ने बेटा जरूर इस क्वेश्चन को कर दिया होगा, ऑक्सीडेशन से नंबर से संबंधित क्वेश्चन था ये, और आप आसानी से कर आए होंगे इस क्वेश्चन को। आपको अगेन एक और क्वेश्चन दिया, दो क्वेश्चन दिए साहब ऑक्सीडेशन से रिलेटेड। अब की बार क्या करके आए हो, क्लोरीन में निम्नलिखित में से प्लस पांच ऑक्सीकरण अवस्था होती है, यही करके आए थे कि नहीं करके आए थे? अरे थे सब जानो रे, हाइड्रोजन प्लस ए वन हो गया, जिसको निकालते हैं उसको एक्स मान लेते हैं, ऑक्सीजन अंटे माइनस टू, टोटल पे चार्ज जीरो, तो कितना हो गया माइनस सिक्स हो गया, एक कम करोगे तो कितना हो जाएगा बाल को, ठीक है। अब कई बच्चे कहेंगे साहब फिर करने लग गए सॉल्व, अरे यार ठीक है आगे देखते जाओ, ठीक। चलो रे भैया यह तो अपन कर चुके, अब चलो कछु क्वेश्चन यहां में ते रह गए भैया, आ जाओ बेटा। एक बात बता, ये क्वेश्चन को हार्ड मानोगे क्या? ऐसे क्वेश्चनों को आप हार्ड मानोगे? ये बहुत आसान थे, टेंशन नहीं लेने का। इतना हुआ क्रिएट किया जा रहा है कि केमिस्ट्री बहुत हार्ड, बहुत हार्ड, बहुत, मानता हूं दस क्वेश्चन ऐसे थे, लेकिन बेटा ऐसा मत मानो जो सारे के सारे क्वेश्चन करके आए उसी का सिलेक्शन था, ठीक है। अगर आप लोग यहां पर अगर ट्वेंटी कर गए ना तो भैया बहुत बहुत अच्छा आप लोग प्रदर्शन कर गए हो, ठीक है, बहुत अच्छा प्रदर्शन कर गए केमिस्ट्री के अंदर। उनमें से देखिए एक क्वेश्चन देखिए आपके लिए ये था, बड़ा अच्छा क्वेश्चन था बेटा कि मिथेन, इथीन, इथाइन, ये थोड़े ज्यादा ही अंग्रेज बन गए रे, ठीक है, मैथेन, एथीन और इथाइन, ठीक है। The percentage character of the hybrid orbitals of carbon atom in methane, ethene and ethyne are respectively, ठीक है, मिथेन, इथीन और इथाइन में कार्बन परमाणु के हाइब्रिड ऑर्बिटल्स। आजकल बेटा ये इंग्लिश का चक्कर है ना, अरे तुम लोग भी तो यार इंग्लिश ज्यादा बोलने लग गए हो आजकल, इंग्लिश बोलते हो ना, तो ये लोग भी बोलते हैं। और इन्होंने कहा जी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स, हाइब्रिड ऑर्बिटल, अरे यार संकरित कक्षक रे, ठीक है। एस करेक्टर मतलब एस प्रतिशतता एक्स का जो है वो किसकी ज्यादा है ये बोला जा रहा है। तुम्हें मालूम है ना कार्बन के पास sp3 संकरण होता है, इसके पास sp2 होता है, इथाइन में कार्बन sp होता है, थाने पतो छह बाया पच्चीस परसेंट इको होगो थर्टी थ्री पॉइंट थ्री और फिफ्टी परसेंट, तो हमारा ऑप्शन ये था। बाईसवां क्वेश्चन जो था ना, ये गेंद छोड़ने वाली थी रे बालको, ठीक है। उर्मिला चौधरी, अरे बेटा उर्मिला, ठीक है, उम्मीद है तू अच्छा करके आई होगी बेटी बिटिया। बाईसवां क्वेश्चन आपके लिए छोड़ने वाला क्वेश्चन था। 5.6 लीटर गैस एसपीटी पर वजन 8 ग्राम के बराबर है, गैस का वाष्प घनत्व होगा, वाष्प घनत्व बेटा क्या होता है, अणुभार का आधा, तो अणुभार आपको निकालना था, ठीक है, मोलरता वाला क्वेश्चन था। तो बेटा इस क्वेश्चन को अपन बात करेंगे 16, जब अपन मिलेंगे कभी फिर आपसे बाद में फिर इसको सॉल्यूशन लेके बात की जाएगी।
एग्रीकल्चर केमिस्ट्री का आपके लिए क्वेश्चन था। मैं मैं अगेन फिर वही वाली बात कर रहा हूं बेटा, एग्रीकल्चर का मैं बहुत बड़ा एक्सपर्ट हूं ही नहीं, ठीक है, लेकिन हमारे जो एक्सपर्ट ने आपके लिए जो आंसर की लगाई है वो ये है कि क्षार मिट्टी को पुनः प्राप्त किया जाता है जिप्सम को मृदा संशोधन के रूप में प्रयुक्त करना, ठीक है। हाईलाइट हम पहले ही कर चुके हैं इस चीजों को। बेटा 24 जो क्वेश्चन था ये बेटा अम्लता से रिलेटेड क्वेश्चन था, एसिडिटी से रिलेटेड था। आप शायद भूल गए होंगे, आपको याद होगा मेरे बच्चों कि प्लस आई इफेक्ट वाला अगर कोई ग्रुप अगर जोड़ा जाता है एसिडिटी कम हो जाती है, माइनस आई इफेक्ट वाला ग्रुप अटैच करते हैं एसिडिटी बढ़ जाती है। तब प्यारे लोग minus I minus I effect वाले ग्रुप कहां ज्यादा जुड़ रहे हैं, या एक फ्लोरीन आंटी है या फ्लोरीन आंटी दो हैं, तो भैया कौन सा आंसर करके आए हो, चार। ये क्वेश्चन भी अच्छा था मेरे बेटा, आप लोग करके आए होंगे। ये आपके एग्रीकल्चर केमिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन, निम्नलिखित जीव में से कौन सा मिट्टी में उच्चतम बायोमास देता है? कवक। The following organism gives highest biomass of soil, आप करके आए होंगे। कवक, फंगाई, आप इसको करके आए होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं प्यारे लाल। हे लाडलो, इसको अपन पहले सी बात कर चुके हैं। अब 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 बचता है हमारे पास 29। अरे भैया बेटा हमारे सिलेबस में सॉलिड स्टेट नहीं है, लेकिन पिछले बार की ये परंपरा रही है कि सॉलिड स्टेट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। पिछले बार भी पूछा गया था, ठीक है। इस बार इन्होंने पूछा कि पोटेशियम के साथ क्रिस्टलीकृत होता है, नहीं पोटेशियम का क्रिस्टल जालक संरचना कौन सी होती है? तो बेटा ये देखिए शरीर केंद्र है, काया केंद्रित ही लिख दे तो ठीक है। यानी कि देख एक बात तो बताऊं क्या है ये, कई बार तो ऐसे इंग्लिश वर्ड यूज किए गए हैं और कई बार ऐसे शुद्ध हिंदी दी है, भाई साहब हिंदी वाले टीचर शर्मा आ जाएं, यानी काय केंद्रित शरीर केंद्रित। अरे अंडा देख लियो, body centred cubic structure, BCC structure होती है पोटेशियम दादा की, ठीक है। ये क्वेश्चन भी अगर जो बच्चे पढ़ के गए वो तो कर ही आए होंगे। देख बेटा ऑक्सीडेशन नंबर निकालना इजी था। अरे ऑक्सीडेशन वाले क्वेश्चन आपसे वो नहीं पूछे गए तो बेटा जो वहां पर कैसे थे, एक्सेप्शन वाले क्वेश्चन थे, अपवाद वाले, सिंपल से क्वेश्चन पूछे गए C L two O seven. अरे दादा फिर जानो रे जिसका निकालते हैं उसको कह रहा ऑक्सीडेंट ये होगी टोटल जीरो, उसको सॉल्व करके बेटा आपके पास आंसर आ जाएगा। रेडॉक्स से रिलेटेड क्वेश्चन देखो कितने दिए गए, उनमें से एक और क्वेश्चन तुम्हारे दरबार में फिर आया भैया, देखो सुनते जाओ। क्वेश्चन था कि कौन सी रिडॉक्स अभिक्रिया नहीं है, और बेटा रिडॉक्स अभिक्रिया नहीं है, रिडॉक्स रिएक्शन नहीं है। Which of the following is not the redox reaction?
आप आसानी से कर सकते थे। कैल्शियम दादा प्लस टू, यहां भी प्लस टू, तो ये तो संभव ही नहीं है बेटा। सी ओ थ्री टू माइनस है, अंडर ऑक्सीजन है, अंडर सी ओ टू है, और जब आप ऑक्सीडेशन रिडक्शन जब निकालोगे, ऑक्सीडेशन नंबर निकालोगे तो बेटा आप देखोगे ना तो यहाँ मतलब ऐसा नहीं हो रहा कि एक पार्ट का ऑक्सीडेशन हो रहा है, एक पार्ट का रिडक्शन हो रहा है। ज्यादा लंबा ना खींचते हुए मैं सीधी बात करूं, ये है यहां पर आप जब निकालोगे तो यहां आपको ऑक्सीकरण अपचयन आपको मिल जाएगा। एग्रीकल्चर के वीरों, तुम्हारे पास एक और क्वेश्चन आया एग्रीकल्चर केमिस्ट्री का। एग्रीकल्चर केमिस्ट्री में भी इन्होंने आठ नौ क्वेश्चन डाले, एक आध क्वेश्चन की इन्होंने कंजूसी रख दी, ठीक है। फिर भी कुछ क्वेश्चन को अगर आप मान लेते हो तो वहां पे वही कोटा रख दिया इन्होंने। आइए हम बात करें बच्चों, ये तुम्हारे एग्रीकल्चर का क्वेश्चन है, एग्रीकल्चर केमिस्ट्री वाला आपका क्वेश्चन है और वो आप कर आए होंगे शायद। एक ऐसी मिट्टी जिसका पीएच 8.5 से कम है, ईएसपी जो है वो 15 से कम है और ईसी 4 से ज़्यादा है, ठीक है, 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर संतृप्त अवस्था में हो, क्या कहलाती है? तो आप लवणीय मिट्टी करके आए होंगे। अगेन एग्रीकल्चर वालों आप लोगों के लिए क्वेश्चन था, कौन सा उर्वरक मिट्टी में अम्लता पैदा करता है? तो अमोनियम सल्फेट, ये आप करके आए होंगे, ठीक है। अपन तो ज्यादा बात कर ही नहीं सकते साहब इनके बारे में, क्यों? क्योंकि एग्रीकल्चर केमिस्ट्री का क्वेश्चन है। आओ रे बालको, ये क्वेश्चन बेटा अपन लोग कर चुके हैं ना, ये वाला पार्ट हम कर चुके हैं। आपका ज्यादा समय ना लेते हुए अब जल्दी हम अपनी वाणी को विराम देंगे, आगे बढ़िए। आइए बेटा ट्वेंटी थर्टी सेवन क्वेश्चन की ओर बढ़ा जाए। थे जानो रे, बुझा चूना, बिना बुझा हुआ चूना, चूने का पानी, थे को पतो है ने, ठीक है, चूना पत्थर। ये बेटा एस ब्लॉक से रिलेटेड क्वेश्चन जो आपके आया था, अधिकांश बच्चे कर आए होंगे। जो स्लैक्ड लाइम है वो उसका फॉर्मूला क्या है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ये तो कर आए होंगे आप, ठीक है बेटा। ये फ्रिडेल क्राफ्ट जो रिएक्शन है, फ्रिडेल क्राफ्ट जो अभिक्रिया होती है, फ्रिडेल क्राफ्ट रिएक्शन जो होती है, उसका ये एल्किलीकरण का उदाहरण था। आप देखें बेंजीन की अभिक्रिया जब मिथाइल क्लोराइड यानी कि C S three C L से आप करवाओगे तो बनेगा टोलुइन। भाई ये ना इंग्लिश को हिंदी करने में बेचारे परेशान हो गए, तो आप यहां से देखिए टोलुइन। बेटा ये ये देखिए कंपटीशन एग्जाम में ये यही नहीं है कि आपके जेट के एग्जाम में ऐसा होता है, आजकल ऐसा ही होता है कि आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में बैलेंस बना के चलना पड़ता है। तो देखिए यहां पर आपको टोलुइन आपको पता लग रहा है। पिछली बार बेटा कोलाइड से रिलेटेड क्वेश्चन आपको नहीं आए थे, इस बार उसकी इन्होंने कमी को पूरा कर दिया है और आपके लिए आपके लिए एक प्यारा सा नन्ना सा क्वेश्चन डाल दिया है। और वो नन्ना प्यारा क्वेश्चन आपके लिए क्या था भाई?
देखिए अगर हिंदी लैंग्वेज को अगर आप पढ़ोगे ना बेटा तो इतनी अच्छी तरह से इस प्रश्न को आप लोग नहीं समझ पाओगे। फेरिक क्लोराइड जोड़ने पर ताजा अवक्षेपित फेरिक हाइड्रोक्साइड का कोलाइडल अवस्था में रूपांतरण किसका एक उदाहरण है? भाई साहब बड़ी शुद्ध हिंदी ठोक दी यहाँ पे। सीधी conversion of freshly prepared ferric hydroxide back to colloidal state to adding the ये, यानी ये सीधी बात, नो बकवास। फेरिक हाइड्रोक्साइड के ताजा बने अवक्षेप को कोलाइड में परिवर्तित करने की विधि क्या कहलाती है? पेप्टीकरण। एक काना क्वेश्चन आया वो ये आया बेटा। आगे फिर आ जाओ परमाणु संरचना, एटॉमिक स्ट्रक्चर, और इस एटॉमिक स्ट्रक्चर में आपने को फिर मिल गया n is equal to two, L is equal to one के साथ सभी ऑर्बिटल्स में फिट होने वाले इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या, यानी the maximum number of electrons that can fit in all the orbitals with n is equal to two and L is equal to one। यानी जो बात कर रहा है वो भाई साहब पी कक्षकों के बारे में बात कर रहा है, और तुमको पता है रे पी कक्षक कितने होते हैं? पी कक्षक होते हैं तीन, ठीक है, उसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने आएंगे? भक्तों प्यारे बालकों, ठीक है, चैटिंग बंद कर दी, देख रहे भैया सर तो पढ़ ही ना रहे, तो भैया मैं तुम्हारा कम से कम समय लेना चाह रहा था, और आपको आज हमारे हम जो जुड़े आपके साथ वो यही जुड़ने का हमारे पास उद्देश्य था कि हम आपको एक सटीक आंसर सीट आंसर शीट आपके लिए दें। बाकी तो जैसे सीताराम जी ने बोला ही था कि फाइनल जो बात होगी वो तो आपकी यूनिवर्सिटी आपके लिए आंसर शीट करेगी, फिर भी बेटा बहुत बड़ा खाका आपको मिल गया होगा, आपको थोड़ी तसल्ली मिल गई होगी, आराम से अब आप सो, ठीक है, और आपके लिए भविष्य आपका अच्छा होगा और उम्मीद है ज़्यादा टेंशन आपको नहीं लेनी। केमिस्ट्री को लेकर जो बहुत बड़ी बात हो रही है बेटा, अगेन वही वाली बात है, दस क्वेश्चनों को अगर हम छोड़ दें ना तो बाकी के क्वेश्चन ऐसे नहीं थे जिनके लिए हमें बहुत बड़ा हुआ बनाया जाए। तो चलिए अब फाइनल आप लोग इस बात के लिए फिर नारा लगा दीजिए, ठीक है, जय जवान जय किसान, और फिर हम लोग फिर आपसे फिर मुलाकात करेंगे, ठीक है, फिर सीताराम जी फिर आपके लिए लाइव जुड़ेंगे, मैं तो कभी कभार ही आपके लिए लाइव जुड़ पाता हूं, ठीक है, फिर मिलेंगे साहब, धन्यवाद।